पूरे देश में आज किसान रेल रोको आंदोलन चल रहा था और यह आंदोलन कौशाम्बी जिले के विभिन्न रेलवे स्टेशनों पर देखने को मिला और इन रेलवे स्टेशनों पर पहले से ही तमाम किसान मौजूद हो गए थे, लेकिन इसके अलावा फोर्स भी पूरी तरीके से चुस्त दुरुस्त नजर आई। इस वक्त हम भरवारी रेलवे स्टेशन पर हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि भारी मात्रा में फोर्स तैनात की गई है। यानी कहा जाए कि जो किसानों का आज आंदोलन था, जो इनके राष्ट्रीय नेतृत्व का आह्वान था, उस आह्वान के तहत पहले से ही फोर्स सतर्क हो गई थी, तैनात हो गई थी। यानी किसी भी प्रकार से किसानों को रेल रोकने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इधर तमाम किसान भी हैं और किसानों ने हालांकि यहाँ पर बैठकर धरना प्रदर्शन किया, लेकिन जब रेल रोकने की बारी आई, स्टेशन के भीतर जाने की उन्होंने कोशिश किया, तो यहाँ दो थाना के फोर्स, इसके अलावा सिराथू एवं मंझनपुर के सीओ, इतना ही नहीं एसडीएम भी मौजूद रहे, जिन लोगों ने किसानों को रोक लिया और साफ हिदायत दी कि आप लोग किसी तरीके से ट्रेन को नहीं रोकेंगे, बाधित नहीं करेंगे। यहाँ पर तमाम किसान हैं जिनसे हम बात करेंगे कि आखिर उनकी क्या मांगे थी और उन मांगों को लेकर उनकी क्या रणनीति है और क्या तैयारी की। जी।
देखिए, हम लोगों का राष्ट्रीय नेतृत्व तो जो कम से कम एक साल से धरने पे बैठा है किसानों की मांग को लेके, जो भारत सरकार कृषि काले कृषि कानून तीन कानून ले आई है और किसानों की जो उपज है, जो पैदावार है, उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित कर रही है। तो हमारा जो आंदोलन चल रहा है राष्ट्रीय स्तर पे, उसी के आह्वान पे आज इन्हीं समस्याओं को लेके कृषि कानून वापस हो, जो उपज है इसकी जो पैदावार को कानूनी गारंटी दी जाए न्यूनतम समर्थन मूल्य पे, और जो लखीमपुर खीरी कांड है, हत्याकांड, किसान हत्याकांड है, उसके जो आरोपी हैं केंद्रीय गृह राज्य मंत्री, उनको पदमुक्त करके गिरफ्तार किया जाए, और जो डीजल, पेट्रोल, घरेलू जो सामान्य रोज की उप, उप, उपभोक्ताओं उपभोग के उनके जो दाम बढ़ रहे हैं, इनको सबको लेके आज जो ये आंदोलन है, इसमें रेल रोको आंदोलन का आदेश हुआ था, जिसके तहत हम लोग आज भरवारी रेलवे स्टेशन पे इकट्ठा हुए हैं।
पूरे किसान आंदोलन को एक साल पूरे हो रहे हैं, लेकिन इन एक साल में अभी भी कोई बात नहीं बनी, क्या वजह हो सकती है?
देखिए, मैं बताऊं ना आपको पत्रकार बंधु, आप सम्मानित बहुत, आप लोग रात दिन जनता की आवाज़ को ऊपर करते हैं। मैं एक बात आपसे कहूँगा कि नदी के घाट पर भी अगर सियासी लोग बस जाते तो प्यासे ओंठ एक एक बूंद पानी को तरस जाते। गनीमत है कि मौसम पर हुकूमत चल नहीं सकती, नहीं तो सारे बादल इनके खेतों में बरस जाते। सम्मानित साथी, एक बात कहूँ ना, ये समझते हैं कि किसान को हमने कानून वापस ले लिया, किसान को अधिकार दे दिया, ये मोटा हो जाएगा, ये मजबूत हो जाएगा तो हमसे सवाल पूछेगा कि आपका, आप क्या कर रहे हैं देश पर। ये इसको कमज़ोर करना चाहते हैं। उसी कमज़ोर करने के लिए इन्होंने महंगाई हो चाहे किसान के मुद्दे हो, उनसे एकदम आंख फेर रखी है।
और भी और भी किसान हैं जिनसे हम बात करेंगे, किसान नेता हैं। उत्तर प्रदेश में विधानसभा 2022 का चुनाव आ रहा है, तो इस पर आप लोगों की क्या कोई रणनीति होगी आंदोलन की?
उत्तर प्रदेश के 2022 के विधानसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के सरकार को किसान बैठा हुआ है, उत्तर प्रदेश का करारा जवाब देगा और अब दोबारा ये सरकार को अब ये धोखा गलती नहीं करेगी जनता और किसान। आने वाले 22 में मालूम हो जाएगा, लेकिन मुख्य लक्ष्य किसान का 2024 है। भारत सरकार अगर मानती है तो मानती है, नहीं उसे सरकार से हटा करके जो भी सरकार आएगी वो कानून कानून जब तक वापस नहीं होगा तब तक आंदोलन समाप्त नहीं होगा। ये हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता जी का आह्वान है, संकल्प है और वो चलता रहेगा।
लखीमपुर लखीमपुर खीरी के बाद यानी जो कांड हुआ है उसके बाद आप लोगों का संगठन और भी सक्रिय हो गया है, तो आगे की क्या रणनीति है? अगर ये आंदोलन चूंकि आज सफल होता तो नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि रेल रोकने की बात आ रही थी, आप लोगों ने एक भी कोई ट्रेन नहीं रोकी, यहाँ तक कि आप लोगों को पटरी पर भी नहीं जाने दिया गया, तो आगे की क्या तैयारी हो सकती है आप लोगों की?
देखिए, सरकार की ये मंशा है कि हम जवान और किसान को आपस में लड़ा दें। तो हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता जी का दिशा निर्देश है कि ये संघर्ष शांति से हो, चाहे 2024 तक चले, शांतिपूर्ण हो। आज हम स्टेशन के अंदर तक गए हैं, प्रयास करेंगे कि हम रेलवे ट्रैक तक भी पहुंचेंगे, जैसा दिशा निर्देश आ जाएगा वहां से। प्रथम शांतिपूर्ण संघर्ष से ये संगठन चलाया जा रहा है और राष्ट्रीय प्रवक्ता जी का ये आदेश है कि हमारा जो संदेश है वो शांति से जाए। हम अंग्रेज़ों को भगाने में कामयाब हुए हैं तो ये तो हमारी सरकार है, हमारे देश की सरकार है, हम इनको मनाने में भी कामयाब हो जाएंगे और सफल हो जाएंगे। संघर्ष जारी रहेगा जब तक बिल वापसी नहीं, टिकैत जी का आदेश है घर वापसी नहीं।
जी हाँ, इनका कहना है कि संघर्ष जारी रहेगा। आज हम लोगों ने स्टेशन के भीतर प्रवेश किया है, कल हम पटरी तक पहुंचेंगे और ट्रेन भी रोकेंगे, लेकिन ऐसा आज कुछ भी नहीं हुआ। यानी कि कहा जाए कि जिला प्रशासन, पुलिस महकमा पूरी तरीके से पहले से ही मुस्तैद था इनके आंदोलन को निष्क्रिय करने के लिए। जाहिर सी बात है कि आज इनका आंदोलन निष्क्रिय हुआ है। अब आगे देखना होगा कि क्या किसानों की रणनीति होगी, क्या आगे का आंदोलन सफल होगा, क्या पुलिस महकमा आगे के आंदोलन को निष्क्रिय करने में सफल होगा, यह तो वक्त ही बताएगा। कौशाम्बी से अभिसार भारतीय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।